कौन है हमारे पूर्वज? कहाँ से हुई इंसानों की उत्पत्ति? आखिर क्या है चार्ल्स डार्विन की इंसान बनने की थ्योरी? कैसे बने हम बंदर से इंसान? क्या अभी भी बंदर और चिंपैंजी ले सकते हैं मानव का रूप? आखिर क्यों होता है साउथ अफ्रीका और अमेरिका के लोगों में इतना अंतर? क्यों हो जाते हैं कुछ लोग इतने लंबे और कुछ लोगों का कद क्यों हो जाता है छोटा? दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि साउथ अफ्रीका में रहने वाले लोगों का रंग काफ़ी काला होता है, वहीं अमेरिका में रहने वाले लोग काफ़ी गोरे होते हैं। अगर हम आपसे इनका कारण पूछेंगे तो आपका उत्तर यह होगा कि यह तो सिर्फ वहाँ के मौसम की वजह से होता है। आमतौर पर साउथ अफ्रीका में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जिसकी वजह से वहाँ के लोग काले होते हैं और अमेरिका में मौसम ठंडा रहता है, तो इस वजह से वहाँ के लोग गोरे होते हैं। पर क्या आपको पता है कि ऐसा मौसम के अलावा और भी कई कारणों से हो सकता है? जी हाँ, इसका एक कारण यह भी हो सकता है कि अमेरिका और साउथ अफ्रीका में रहने वाले सभी लोग एक ही वातावरण में रहते हैं, वह एक समान जीवन शैली को अपनाते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप सभी लोग उसी वातावरण के अनुसार खुद को ढाल लेते हैं और बाद में उनकी आने वाली प्रजाति भी उनके जैसे ही आगे बढ़ती चली जाती है और उनके रंग में भी कोई परिवर्तन नहीं होता। दोस्तों, इसके अलावा लोगों के कद में परिवर्तन होने का मुख्य कारण उनकी जनांकिकीय संरचना व भौगोलिक आवश्यकता होती है। जी हाँ, अक्सर देखा गया है कि पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोगों का कद काफ़ी छोटा होता है, जबकि मैदानी क्षेत्रों में रहने वाले लोग काफ़ी लंबे होते हैं। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि पहाड़ी क्षेत्रों में रहने वाले लोग ज़्यादातर ऊंचाई वाली जगहों पर पैदल चलते हैं और उन्हें अपना सामान अपने सर पर रख कर चलना पड़ता है, जिसकी वजह से उनका कद छोटा रह जाता है और वह मैदानी लोगों के मुकाबले छोटे दिखाई देते हैं। ये तो अलग-अलग जगह पर इंसानी स्वरूप में पाए जाने वाले परिवर्तन हैं, पर ऐसे ही कई बदलावों के कारण मानव का विकास हुआ है। यूँ तो जब इंसानों का विकास हुआ तो कोई इतिहासकारों ने उसे बंदरों और चिंपैंजी के साथ जोड़ा, पर आज हम आपको उस कहानी के बारे में बताएंगे जो कि चार्ल्स डार्विन ने बंदरों से इंसानों तक की पूरी प्रक्रिया के बारे में बताई है। जी हाँ, चार्ल्स डार्विन ने बंदरों को सीधे इंसानों में परिवर्तित होने के पीछे कई सारे कारण दिए थे, जो कि उन्होंने एक कहानी के माध्यम से बताए हैं। उनका कहना था कि इंसान ना तो बंदर से बने हैं और ना ही चिंपैंजी से। चार्ल्स डार्विन की थ्योरी बंदरों और चिंपैंजी को इंसानों का पूर्वज नहीं मानती। उनके थ्योरी के अनुसार इंसानों के पूर्वज बंदर नहीं बल्कि कोई और था, और वो कौन था इसके बारे में हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे।
और उससे पहले हम आपको बताते हैं कि चार्ल्स डार्विन ने जो स्टोरी बताई थी, आखिर वो क्या थी। दोस्तों, चार्ल्स डार्विन का कहना था कि कई साल पहले किसी महाद्वीप में फिंच वर्ड नाम की एक चिड़िया होती थी, जो कि काफ़ी छोटी और सुंदर दिखाई देती है। उसका स्वरूप काफ़ी अच्छा और रंग भी काफ़ी सुंदर था। पर जब इस चिड़िया की प्रजाति बढ़ गई तो धीरे-धीरे इस प्रजाति की कई चिड़िया अपने मुख्य महाद्वीप को छोड़कर कई अलग-अलग महाद्वीपों में चली गई, जिससे यह चिड़िया अलग-अलग हिस्सों में बट गई। जब कई इतिहासकारों ने इस पर रिसर्च की तो उन्होंने पाया कि अब एक ही प्रजाति की चिड़िया तीन अलग-अलग महाद्वीपों में पाई जाने लगी थी। इन सभी चिड़िया की डीएनए भी लगभग एक समान ही थी। पर हैरानी की बात यह थी कि यह चिड़िया अपने पहले स्वरूप के मुकाबले कुछ अलग दिखने लगी थी। जी हाँ, यह सच है कि अलग-अलग जगह पर एक ही प्रजाति की चिड़िया पहुंची थी, पर वहाँ के अलग-अलग वातावरण और इनकी विभिन्न आवश्यकताओं के कारण इनके स्वरूप में कुछ परिवर्तन हुए थे, जिससे कि यह अलग-अलग दिखने लगी थी। आपको बता दें कि अपने मुख्य स्थान से जो चिड़िया दूसरे महाद्वीप में गई थी, उन्हें वहाँ खाने के लिए फल मिलते थे और फलों को खाने के लिए उन्हें लंबी व नुकीली चोंच की ज़रूरत होती थी। जैसे-जैसे समय बीतता गया तो वैसे उन चिड़ियों की चोंच भी विकास होती गई और उनकी चोंच पहले के मुकाबले लंबी और नुकीली हो गई। और इस तरह दूसरे महाद्वीप में पहुंची चिड़िया को लोग बेग फिंच के नाम से जानने लगे। जबकि जिन चिड़ियों ने किसी अन्य महाद्वीप में प्रवेश किया था वह कीट पतंगे खाती थी और उन्हें वहां रहकर जीने के लिए कठोर चोंच की ज़रूरत पड़ने लगी, जिसके परिणाम स्वरूप समय व ज़रूरत के अनुसार इनकी चोंच में भी परिवर्तन हुआ और यह भी अपनी मुख्य प्रजाति से भिन्न दिखने लगी और इन्हें शॉर्ट बिग फिंच का नाम दिया गया। तो इस तरह एक ही प्रजाति की चिड़िया जब अलग-अलग जगह पहुंची तो वहां के वातावरण और उनकी ज़रूरतों के अनुसार उनमें भी परिवर्तन हुआ और वह एक दूसरे से अलग दिखने लगी। ठीक इसी परिवर्तन के अनुसार समय व आवश्यकताओं के परिणाम स्वरूप मानव जीवन का भी निर्माण हुआ। कई वैज्ञानिकों ने जब मानव के डीएनए की जांच की तो उन्होंने पाया कि मानव का डीएनए बंदर और चिंपैंजी से मेल खाता है। जी हाँ, मनुष्य का डीएनए बंदर से लगभग तिरानवे प्रतिशत मिलता है, जबकि चिंपैंजी और मानव का डीएनए पूरे निन्यानवे प्रतिशत एक दूसरे से मेल खाते हैं। क्यों हो गए ना अब आप भी हैरान? अब आपको भी लग रहा होगा कि इसका मतलब चिंपैंजी हमारे पूर्वज हैं, पर चार्ल्स डार्विन ने इस तर्क से भी इनकार कर दिया। और आज भी यह एक विवाद बना हुआ है कि आखिर मानव के पूर्वज बंदर हैं या फिर चिंपैंजी।
कई इतिहासकार मानते हैं कि मिलियन साल पहले इंसानों और चिंपैंजी कोई दो अलग-अलग प्रजाति नहीं थे, बल्कि यह एक ही प्रजाति का हिस्सा थे, जिसे उस समय होमिनोडाई कहा जाता था, जो कि दिखने में बंदर की तरह ही थे। इस प्रजाति के जीव झुक कर चलते थे और इनके बाल भी बहुत लंबे हुआ करते थे, पर उनमें से भी कई जीव ऐसे थे जो कि पेड़ों पर रहते थे और फल पत्ते आदि खाते थे। लेकिन कई जीव धरती पर रहकर जंगलों में घूमते थे और वह खाने में मांस का सेवन करते थे। तो इस समय तक दो एक ही तरह की प्रजाति थी, पर इनका रहन-सहन एक दूसरे से बिल्कुल अलग था। और जब इन पर रिसर्च की गई तो पाया गया कि होमिनोडाई प्रजाति से भी दो अलग-अलग प्रजातियों का निर्माण हुआ। जी हाँ, अब मानव विकास के लिए दो नई प्रजातियों का जन्म हुआ था, जिनमें से एक थी हाइलोबेटाडाई और दूसरी प्रजाति का नाम था होमनिडाई। इन प्रजातियों के जीवों का डीएनए तो एक समान था, पर इनकी बनावटी संरचना एक दूसरे से कुछ अलग दिखाई देती थी। जी हाँ, होमनिडाई जीवों की नाक इंसानी की तरह छोटी और पिचकी हुई दिखाई देती थी। यह जीव मुख्यतः पेड़ों पर चढ़ा करते थे और खड़े होकर भी चल सकते थे। वहीं हाइलोबेटाइडाई जीवों की नाक बंदर की तरह थी, जिन्हें जीबोन भी कहा जाता है। यह वह समय था जब इन दोनों प्रजातियों ने खुद को एक दूसरे से अलग कर लिया था और दोनों अपने अलग-अलग गुटों में बट गए थे, पर अब तक भी मानव का विकास नहीं हुआ था। जी हाँ, अभी भी हम एक जानवर की श्रेणी में ही आते हैं। मानव का विकास होना तब शुरू हुआ जब होमिनिडाई से भी होमिनिनी और गोरिल्ला दो अलग-अलग प्रजातियों का विकास हुआ। गोरिल्ला वो प्रजाति है जो आज भी धरती पर देखने को मिल जाती है। यह मानव के समान चल सकते हैं और खा भी सकते हैं, पर इनका स्वरूप मानव के समान नहीं दिखाई देता और न ही ये मानव की तरह विकसित हैं। लेकिन होमिनिनी प्रजाति के जीव उस समय तक मनुष्य के समान दिखने लगे थे। जी हाँ, इनके मुंह का स्वरूप मानव के समान दिखाई देता था। अब इनके बाद चिंपैंजी और मनुष्य दो अलग-अलग प्रजाति विकसित हो गई थी, पर यहाँ मानव के मस्तिष्क का विकास नहीं हुआ था। मनुष्य के मस्तिष्क का निर्माण इससे भी कई समय बाद हुआ। यहाँ आपको स्पष्ट हो गया होगा कि जानवर से इंसान बनने तक का सफ़र सिर्फ और सिर्फ समय और आवश्यकताओं में परिवर्तन होने के ही कारण हुआ। जैसे जैसे एक ही प्रजाति से अलग-अलग प्रजातियां बनती गईं, वैसे वैसे उनकी ज़रूरतों में भी परिवर्तन होता गया, जिसके परिणाम स्वरूप धीरे-धीरे मानव जीवन का विकास होता गया। और आज भी मानव जीवन में विकास होने के बाद मानव मस्तिष्क में निरंतर विकास हो ही रहा है। वर्तमान में होने वाले विकास का कारण भी मनुष्य की आवश्यकता और अलग-अलग परिस्थितियां हैं।
यह सत्य है कि आने वाले समय में भी परिस्थितियों व मानव की आवश्यकता के अनुसार मानव मस्तिष्क में निरंतर परिवर्तन होता रहेगा। पर आप अपना पूर्वज किसे मानते हैं, बंदरों को या फिर किसी और प्रजाति को, आप हमें इस बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन अभी हम चलते हैं और फिर मिलेंगे आपसे किसी और नई वीडियो में। तब तक के लिए अलविदा।